हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका भूशन म्यूजिफाइज इस मेरे चैनल पे ये वीडियो है इयर ट्रेनिंग के बारे में मैं आपसे कोई सवाल पुछूंगा म्यूजिक के बारे में उन सवालों के आपको जवाब देने हैं अपने आपको और अगर आपने 10 आउट आफ 10 तो मुझे जरूर बताना है और अगर कम माकसा आते हैं तो भी मुझे बताईए कि आपको कितने माकसा है 10 questions I will ask मुझे ये जानना है कि इस वीडियो के बाद आपको ये वीडियो कैसा लगा अगर आपको ये पसंद आता है तो मैं इस टाइप की वीडियो उसको बनाता रहू किंगे आपको कान तयार होगा आपको musical instruments आते हैं तो आप music arrangement कर सकते हैं तीन बना सकते हैं किota आपका कान तयार होगा अपने को कान तयार करना है म्यूजिक के लिए तो उसकी एक जलक इस वीडियो में मैं आपको दूँगा इस वीडियो को अंतक देखिए सारे 10 के 10 सवालों के जवाब दीजिए और कॉमेंट में बताईए आपको वीडियो कैसा लगा वीडियो पसंद आता है लाइक जरूर कीजिए चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कीजिए बहुत सारे वीडियो जहाँ आप बहुत कुछ सीख सकते हैं मेरे इन वीडियो से शुरू करते हैं मैं दो पीच्छ बजाओंगा आपको बताना है उनमें हाईयर पिच कौन सा है फिर से सुनिए मैं एक स्केल बजाओंगा आपको बताना है वो स्केल कौन से टाइप की स्केल है फिर से सुनिए मैं कौर्ड बजाओंगा आपको बताना है वो कौर्ड कौन से टाइप की कौर्ड है फिर से सुनिए मैं ग्रूप ओफ पिचेस आपके लिए बजाओंगा आपको बताना है वो पिचेस किस ओर्डर में जाते हैं फिर से सुनिए मैं एक पिच को या एक नोट को multiple times बजाओंगा या फिर एक बार बजाओंगा आपको मुझे बताना है मैं कितनी बार उस पिच को बजा रहा हूँ फिर से सुनिए मैं दो पिचेस बजाओंगा आपको बताना है उनमें लोवर पिच कौन सा है फिर एक बार सुनिए फिर एक बार सुनिए मैं एक स्केल बजाओंगा आपको बताना है वो स्केल कौन से टाइब की है फिर एक बार सुनिए मैं एक कौड बजाओंगा आपको बताना है वो कौड कौन से टाइब की है फिर एक बार सुनिए मैं एक सेट अफ पिचेस बजाओंगा आपको बताना है वो पिचेस कौन से ओर्डर में जा रहे हैं पिर एक बार सुनिए पिर एक बार सुनिए मैं एक नोट को बजाओंगा आपको बताना है मैंने कितनी बार बजाया फिर एक बार सुनिए तो मैं मेरे प्लेलिस्ट में ये सारी चीज़ें इंक्लूड करूंगा कि जिसमें मैं आपको विडियो के जरीए ये सिखाओंगा कि किस सरह से आपको अपने एर को ट्रें करना है एक पर्टिकुलर क्वेस्टन को सॉल्व करने के लिए जैसे कि स्केल का टाइप कौन सा है कौर का टाइप कौन सा है मैंने दो पिच्छे बजाएं तो उसमें कौन सा पिच हाईयर है कौन सा लोर है ये सारी चीज़ें आप हासिल कर सकते हैं जब आप अपने एर्स को सही तरह से ट्रें करते हैं यह मैं सब सीखा हूँ और उसके advantages उसके जो फाइदे हैं वो मुझे पता है और मैं आपसे वो करवाना चाहता हूँ बस खाली आपको मुझे बताना है कि यह मेरी जो technique है जो मैं शुरू कर रहा हूँ वो आपको पसंद आ रहा है या नहीं आपको अगर पसंद आता तो मैं जरूर इस चीज के धेर सारे वीडियोज बनाऊँगा और आपको एक सही material ओफर करूँगा जिससे आप genuinely develop हो सकते हैं और किसी भी song को आप easily बजा सकते हैं किसी भी musical instrument में सो मेरे वीडियोज देखते रही है फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए फ्रेंड्स में शेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर नहीं किया तो music practice करते रही है all the best